तो पिछले कुछ टाइम से इंडिया में tablets की डिमांड बहुत बढ़ गई है और अब तो कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स में भी tablets डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं, जहाँ की पहले लैपटॉप्स दिए जाते थे टॉपर बच्चों को, क्योंकि अब के tablets में हमें हर एक चीज़ कर सकते हैं, जैसे कि ट्रेडिंग हो गया, गेमिंग हो गया, स्टडी करना, भाई सब कुछ कर सकते हो, ऑनलाइन वर्क फ्रॉम होम सब कुछ हो जाता है। क्योंकि आज के समय के लैपटॉप्स के अंदर ना डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया मिलती है। यहाँ पर तुम्हें देखो क्या क्या मिल जाता है। डिस्प्ले तो भाई यहाँ पर तुम्हें टू के थ्री के वाली देखने को मिलती है और प्रोसेसर इतना तगड़ा होता है ना कि तुम गेमिंग भी करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और उसके बाद जो बैटरीज हैं भाई, बैटरीज काफ़ी बड़ी हो गई हैं, तो अब जो है पूरा पूरा दिन निकाल जाती हैं और चार्जिंग स्पीड भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम जो है उन tablets की बात करेंगे जो बीस हज़ार के नीचे आते हैं और इन सभी के सभी tablets में आपको ऐसे ऐसे फीचर्स देखने को मिलेंगे जो आपने कभी सोचे भी नहीं होंगे कि इन tablets के अंदर मिल सकते हैं। देखो यहाँ पर कुछ tablets के अंदर तुम्हें सिम का ऑप्शन देखने को मिलेगा और कुछ सिर्फ वाईफाई ओनली tablets ही हैं। तो नंबर फाइव से स्टार्ट करेंगे। नंबर फाइव पर हमने रखा है रेडमी का पैड, अब तक का सबसे बेसिक और सबसे सस्ता टैबलेट इस लिस्ट के अंदर। छह जीबी तक की रैम वाला तुम अगर इसका वेरिएंट लेते हो तो तुम्हें चौदह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिलेगा। एंड्रॉइड ट्वेल्व हाइपर ओएस के साथ आता है, क्विक चार्जिंग का सपोर्ट भी देता है। ग्रेफाइट ग्रे, मूनलाइट सिल्वर और मिंट ग्रीन, इन तीन कलर ऑप्शंस में आपको ये देखने को मिल जाएगा। स्क्रीन साइज इसका टेन पॉइंट सिक्स वन इंचेस का है और आईपीसी का एलसीडी पैनल है। और जो परफॉर्मेंस है भाई इसकी, वो इसके प्रोसेसर पर डिपेंड करती है और जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटी नाइन, छह जीबी की रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, लेकिन यहाँ पर तुम इसे एक टीबी तक बढ़ा सकते हो कि बिना किसी दिक्कत के। कैमरा सेंसर्स की बात करूं तो बैक में आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, वहां पर तुम एचडीआर के सपोर्ट के साथ साथ डिजिटल जूम और एक हज़ार अस्सी पी तक की रिकॉर्डिंग थर्टी एफपीएस के ऊपर कर सकते हो। और सेम फीचर फ्रंट में भी दे रखे हैं, आठ मेगापिक्सल का वाइड एंगल फ्रंट में है और वही तुम एक हज़ार अस्सी पी की जो रिकॉर्डिंग है वो थर्टी एफपीएस के ऊपर ही कर सकते हो। इसकी बैटरी कैपेसिटी आठ हज़ार एम एच की है, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, पूरा दिन चलती है और फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है अठारह वाट की, तो चार्ज भी काफी ज्यादा जल्दी हो जाती है। वाईफाई फाइव की टेक्नोलॉजी उन्होंने दे रखी है, ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट थ्री है, मास स्टोरेज डिवाइस वगैरह तुम इसमें यूज कर सकते हो, यूएसबी चार्जिंग ऑप्शन देखने को मिलता है, USB type C audio jack भी है और डॉल्बी एटमॉस के यहाँ पर तुम्हें स्पीकर्स देखने को मिलते हैं और मल्टीमीडिया कंजप्शन के लिए भी काफी सही सही फीचर्स उन्होंने इसके अंदर जो है लगा रखे हैं। बात करेंगे अगले वाले टैबलेट की, यानी कि नंबर फोर के टैबलेट की। नंबर फोर पे हमने रखा है मोटोरोला का tab G seventy, clean UI के साथ स्ट्रोक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस देता है पूरा का पूरा। एंड्रॉइड वर्जन इलेवन के साथ आता है और यहाँ पर तुम्हें सिम कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिम के साथ साथ वाईफाई दोनों का ऑप्शन यहाँ पर रहने वाला है। क्विक चार्जिंग देखने को मिलती है यहाँ पर भी देखो, एल्यूमिनियम बैग यहाँ पर तुम्हें इसकी देखने को मिल जाएगी। साइबर टील कलर है, I P fifty to की रेटिंग दे रखी है, तो वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस देखने को मिलता है। ग्यारह इंच की डिस्प्ले है, I P C L C D panel है। परफॉर्मेंस की बात करूं तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का Helio G ninety T chipset देखने को मिलेगा, चार जीबी की रैम और इंटरनल मेमोरी जो है वो सिक्सटी फोर जीबी की है। और यहाँ पर तुम्हें जो है कैमरा सेंसर में तेरह मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल देखने को मिलेगा, 80 डिग्री फील्ड ऑफ व्यू के साथ। ऑटो फोकस देखने को मिल जाएगा, एलईडी फ्लैश भी है, सिक्स एक्स का डिजिटल जूम ऑटो फ्लैश के साथ है। और यहाँ पर तुम्हें एक हज़ार अस्सी पी की रिकॉर्डिंग थर्टी एफपीएस के ऊपर बड़े आराम से कर पाओगे। और फ्रंट में भी तुम्हें एक आठ मेगापिक्सल का ही कैमरा देखने को मिलता है और उसके अंदर तुम्हें फिक्स्ड फोकस देखने को मिलेगा और एक हज़ार अस्सी पी तक की रिकॉर्डिंग तुम वहां भी कर पाओगे थर्टी एफपीएस के ऊपर। इसकी बैटरी कैपेसिटी की बात करूं तो सात हज़ार सात सौ।
की बैटरी है और यहाँ पर देखो तुम्हें क्विक चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है 20 वाट की। यूएसबी टाइप सी है। 5G तो नहीं है, लेकिन 4G tablet है तो 4G के जितने बैंड्स हैं सबको सपोर्ट करता है और यहाँ पर तुम्हें वाईफाई फाइव की टेक्नोलॉजी जो है देखने को मिल जाती है। बाकी हॉटस्पॉट वगैरह तुम यहाँ से छोड़ वो सब कुछ कर सकते हो। अब बात करेंगे नंबर थर्ड के टैबलेट की। नंबर थर्ड पर हमने रखा है लेनोवो का tab P eleven second generation का। म्यूज़िक गेमिंग इन सब के लिए बेस्ट है ये टैबलेट। इसके अंदर तुम्हें देखो एंड्रॉइड वर्जन 12 देखने को मिल जाता है और यहाँ पर तुम्हें सिंगल सिम का स्लॉट भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर स्टॉर्म ग्रे से एक दो कलर ऑप्शंस मिलते हैं। 11.5 इंच की बड़ी सी डिस्प्ले है, एलसीडी पैनल दे रखा है इन लोगों ने और परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटीन प्रोसेसर लगा रखा है, तो गेमिंग में तो तुम्हें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। छह जीबी की रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज है। और कैमरा सेटअप की बात करूँ तो तेरह मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है जो 89 डिग्री का फील्ड ऑफ व्यू हमें प्रोवाइड करवाता है। ऑटो फोकस दे रखा है, फ्लैश जो है वो, वो जो फ्लैश लाइट है वो भी यहाँ पर है। और यहाँ पर तुम्हें डिजिटल जूम के साथ ऑटो फ्लैश का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा और फ्रंट में आठ मेगापिक्सल का वाइड एंगल है और फिक्स्ड फोकस के साथ तुम्हें वो देखने को मिल जाएगा। सात हज़ार सात सौ एम एच की बैटरी है और इसके अंदर तुम्हें फोर जी के सारे के सारे बैंड्स देखने को मिल जाते हैं। वाईफाई सिक्स की टेक्नोलॉजी है, वाईफाई डायरेक्ट और मोबाइल हॉटस्पॉट जैसे जितने फीचर्स होते हैं सबके सब यहाँ तुम्हें देखने को मिल जाएंगे। तो डरने की बात बिल्कुल नहीं है, काफी अच्छा टैबलेट है। अगर आप म्यूजिक और गेमिंग के लिए खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हैं। अगला नंबर सेकंड पर हमने रखा है सैमसंग का Galaxy tab A nine plus. अब देखो ये जो है ना भाई हाईएस्ट सेलिंग लैपटॉप है सैमसंग की तरफ से, लैपटॉप नहीं टैबलेट। और यहाँ पर देखो तुम्हें एंड्रॉइड थर्टीन अब तक का लेटेस्ट एंड्रॉइड और सैमसंग वन यूआई देखने को मिलती है। और यहाँ पर तुम्हें मेटल बैक के साथ साथ सिल्वर, डार्क ब्लू और ग्रे तीन कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। ग्यारह इंच की डिस्प्ले है और टीएफटी पैनल दे रखा है सैमसंग ने अपना, तो डिस्प्ले काफी सही है इसकी। परफॉर्मेंस की बात करूं तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का चिपसेट है, आठ जीबी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल मेमोरी दे रखी है। एक टीबी तक तुम इसे बढ़ा सकते हो बिना किसी दिक्कत के अंदर। कैमरा सेंसर की बात करूं तो आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, फ्लैश लाइट तुम्हें यहाँ देखने को नहीं मिलने वाली है। डिजिटल जूम दे रखा है, एक हज़ार अस्सी पी की रिकॉर्डिंग तुम थर्टी एफ पी एस के ऊपर कर सकते हो। फ्रंट में पांच मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, फिक्स्ड फोकस के साथ आता है, लेकिन एक हज़ार अस्सी पी की रिकॉर्डिंग थर्टी एफ पी एस के ऊपर तुम यहाँ से भी कर सकते हो। सात हज़ार चालीस एम एच की बैटरी है, पंद्रह वाट की फ्लैश चार्जिंग है और यहाँ पर वाईफाई फाइव की टेक्नोलॉजी जो है इन लोगों ने दी हुई है। अब देखो ये लोग जो है ना भाई, इन्होंने क्या करा है, मतलब कह दिया है कि हम तो भाई सब कुछ देंगे, लेकिन ये टैबलेट जो है ये ओनली वाईफाई वाला है, सिम कार्ड का स्लॉट नहीं दिया है सैमसंग ने इसके अंदर। बस बात खत्म। अब हम बात करेंगे नंबर वन के स्मार्टफोन की, हाँ ना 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 टैबलेट की। देखो नंबर वन पर जो टैबलेट आता है भाई, ये आता है वन प्लस की तरफ से पैड गो, हाईएस्ट सेलिंग है और ऑलराउंडर टैबलेट है, सब कुछ इसके अंदर तुम कर सकते हो। इसके अंदर दोनों मॉडल्स तुम्हें देखने को मिलते हैं, एक वाईफाई वाला भी है जो तुम्हें बीस हज़ार में मिलेगा और अगर तुम दो हज़ार और डालते हो तो तुम्हें वाईफाई प्लस सिम वाला मॉडल भी यहाँ देखने को मिल जाता है। तो डरने वाली बात तो बिल्कुल भी नहीं है, डरने का नहीं, ठीक है। अब हम बात करेंगे अपने अगले उसकी, यानी अगले उसकी मतलब कि फीचर्स की। तो देखो यहाँ पर तुम्हें जो है एक काफ़ी अच्छी खासी एंड्रॉइड थर्टीन और Oxygen OS quick charging twin mint colour आधे किलो का तो भाई टैबलेट है। ग्यारह पॉइंट पैंतीस इंच की डिस्प्ले आईपीसी एलसीडी डिस्प्ले है बेसिकली और मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटी नाइन है। आठ जीबी तक की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जीबी तक की इंटरनल स्टोरेज है, एक टीबी तक तुम इसे बढ़ा भी सकते हो, दिक्कत नहीं आएगी। आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, डिजिटल जूम के साथ आता है और यहाँ पर तुम्हें वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन एक हज़ार अस्सी और सात सौ बीस दोनों का देखने को मिलता है थर्टी एफपीएस के ऊपर और फ्रंट में भी सेम फीचर्स जो है ये प्रोवाइड करता है। कैपेसिटी की बात करूं बैटरी की तो आठ हज़ार एम एच की है और यहाँ पर तुम्हें जो है स्टैंड बाय टाइम इसका पाँच सौ चौदह घंटे का है टू जी के ऊपर। बाकी यहाँ पर तुम्हें चार्जिंग स्पीड सबसे हाईएस्ट देखने को मिलती है, सुपर वीओसी चार्जिंग है थर्टी थ्री वाट की, यूएसबी टाइप सी है और यहाँ पर तुम्हें वाईफाई सिक्स की टेक्नोलॉजी देखने को मिलने वाली है। यूएसबी टाइप सी है, ऑडियो जैक दे रखा है, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है। यहाँ पर तुम्हें मल्टीमीडिया कंजप्शन हो गया, गेमिंग हो गया भाई, और यहाँ पर तुम्हें जो अदर फीचर्स होते हैं, पढ़ाई करनी है, ट्रेडिंग करनी है, सब के सब बड़े ही मजे से इसके अंदर तुम जो हो कर पाओगे, तुम्हें कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। और अगर तुम्हें सिम वाला मॉडल चाहिए तो वो तुम्हें सेम दो हज़ार रुपये वो देना पड़ेंगे, बाईस हज़ार में तुम्हें वो भी मिल जाएगा वन प्लस की तरफ से। तो बस यार आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, इससे ज़्यादा मैं तुम्हारा टाइम नहीं लूंगा और अपना टाइम भी तुम्हें जो है देता हूं मैं। तो तुम मुझे कमेंट सेक्शन में ना पूछो तुम्हें जो पूछना है टेक से रिलेटेड, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी तुम्हारी क्वेरी हो, तुम मुझे पूछ सकते हो। अभी तक यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।